चुछ जो एउसर अल्ला की लानत है और जुट जो है वो उस पर अल्ला की लानत है अब हमने शिर्क को इसा पर रद कर दिया हुआ हुआ इसलिए खुपको इसलिए क्तिते हैं तो जूट पर हमारे मौर लग जाते हैं क्योंकि हमने क्या कहा नमाज में आगर कि ए अल्ला हम तेरी ही तो अबादत करेंगे और तुझी से मदद मांगते हैं और अबादत क्या है जिससे लोग चिड़ते हैं कि आबिद अलग होता है ताही अलग होता है अब एपादत कर दोकूसोग जाता है अब जाते हैं अब यह उसको कहा जाता है और दाही किसको जाता है जो घ्ञट व्ध को उसके वक्त में पूरा कर दए था थाम झाह जब जाएं कि एपनी ही अकल को दोका दिया थाक, कूद पूर को twenty six हर दाई आपिद है, हर आपिद दाई है, यह दो नाम अलग-अलग है, मुसल्मान का नाम मुसल्मान भी है, और मुमिन भी है, मुमिन अलग, मुसल्मान अलग, हर मुसल्मान मुमिन होता है, हर मुसल्मान, हर मुमिन मुसल्मान भी होता है, दर्जात है इमान में, और वो तो हम इसकी डेफिनेसिन निकालना ये गलत है। इसी तरह दाई और आविज की डेफिनेसिन निकालना ये गलत है। क्योंग में क्कुरान कारीम ने कहीं भी दाई लख्य इस्तना यह दोता हम अपनी अकल से खा रहे हैं और जम की हम् ऐसे लोगों के पास नहीं बैठ पाते जिन में रहाई अरॉट के पाक ने हिर्ञ इन रहा है हर आदमी को इल्म नहीं मिलता इसलिए मैंने पिछले जुमा में बटाया कि पुरान और हजीज जिस मौलवी को सर्टिफिकेट देगी वो मौलवी आहरत में अल्ला के यहां ओलमा की फैरिस्तम होगा और ना हर आदमी मौलवी नहीं होगा दारलूम के जो पिछले जुमा में मौलवी मौलवी नहीं झाया और जिया क्यां एक आमाल में एक आम बात बता रहा हूं, इसमें लिखा है, कि इल्म अमल की आवाज देता है और ना जाय हो जाता है, तो अगर इल्म के तकाजे पर आपने आलम अमल किया, तो आपके पास वागी रहेगा आपने तो खतम हो जाएगा, इसलिए याद नहीं रहता।